हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज हम बनाएंगे दीपावली के लिए एक आसानी से बनने वाली इंस्टेंट बर्फ़ी। और इस बर्फ़ी को हम सिर्फ 10 मिनट में घर में इजीली मिलने वाले INGREDIENTS से बनाकर तैयार कर लेंगे। इसके लिए हमें चाहिए 2 cup milk powder, 1/4 cup घी, आधा कप शुगर और आधा कप ही दूध। और उसके साथ गार्निश करने के लिए आप इसमें कोई भी नट्स, पिस्ता, बादाम या फिर आप चाहें तो चांदी का वर्क भी इस पर लगा सकते हैं। इसके, इसे बनाने के लिए एक नॉन स्टिक पैन में मैंने 1/4 कप घी डाला है। इसे बनाने के लिए आप एक हैवी बॉटम पैन लें या फिर नॉन स्टिक पैन लें, क्योंकि ये बहुत जल्दी चिपकने लग जाती है, तो इस बात का आप ध्यान रखें। अब उसमें हमने आधा कप दूध डाला है जो कि रूम टेम्परेचर पे है। अब इसे हम हल्का सा गर्म करेंगे जिससे घी और दूध अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। हमें बहुत गर्म नहीं करना है, बस इसे जस्ट थोड़ा सा मेल्ट कर लेना है। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और आप चाहें तो इस वक्त इसमें कोई थोड़ी सी केसर वगैरह भी चाहें तो दूध में मिला के डाल सकते हैं। अब इसमें मैं ये 2 कप दूध डालूंगी। दूध डाल के हमें अच्छी तरह मिक्स करना है। आप चाहें तो इसे थोड़ा-थोड़ा करके भी डाल सकते हैं अगर आपका बर्तन इतना ब्रॉड नहीं है तो। अब जिस थाली या ट्रे में आपको था-, बर्फ़ी सेट करनी है उसे घी से अच्छी तरह से पहले सेट कर लें। घी लगाने से बर्फ़ी को निकालने में आसानी रहेगी। तो सेट करने से पहले आप ये स्टेप ज़रूर कर लें। अब हम हीट को लो करके अच्छी तरह से मिल्क पाउडर को दूध में मिक्स करेंगे। इसे आपको लगातार चलाते हुए मिक्स करना है जिससे इसमें बिल्कुल भी लंप ना रहे, तभी इसका बर्फ़ी का टेक्सचर अच्छा आएगा। अगर आपको लग रहा है कि इस तरह स्पैटुला से आपका मिक्स नहीं हो पा रहा तो आप विस्क भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। वैसे इसमें कोई दिक्कत नहीं होती, जैसे जैसे ये हीट होता है इसके लम्प्स सब रिमूव हो जाते हैं और ये बहुत ही स्मूथ बन जाता है। बस इसे आपको हर वक्त चलाते रहना है। अब इसमें 2 टेबलस्पून गुलाब जल डाल रही हूँ जिससे एक अच्छा सा इसमें फ्लेवर आ जाएगा। आप चाहें तो रोज़ एसेंस भी डाल सकते हैं या फिर केवड़ा एसेंस डाल सकते हैं, और आपको नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हमारा एकदम से अच्छे से मिल्क पाउडर मिक्स हो गया। मैंने इसमें थोड़ी सी केसर डाली है, पर वो भी एकदम ऑप्शनल है। अब इसमें हम आधा कप मैंने चीनी डाली है पिसी हुई। आपको अगर मीठा कम पसंद है तो आप 1/3 कप भी डाल सकते हैं, क्योंकि मिल्क पाउडर में भी थोड़ी चीनी होती है। और मैंने इसमें पिसी हुई चीनी इसलिए डाली है कि जिससे ये जल्दी से मिक्स हो जाती है, पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसमें साबुत दानेदार चीनी भी डाल सकते हैं। अब चीनी डाल के हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और चलाते रहेंगे। और चीनी डालने के बाद इसकी हीट आप लो ही रखें, क्योंकि चीनी डालने के बाद कई बार ये बॉटम में लग जाता है, तो आप इसे बिल्कुल ना छोड़ें और इसे एकदम चलाते रहें।
आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा जो डेसिकेटेड कोकोनट होता है उसे भी आप इसमें डाल सकते हैं। और इसमें हमें मिल्क पाउडर ही यूज़ करना है। जो कॉफ़ी क्रीमर आता है उसे इसमें हम नहीं डालेंगे। और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक ये इस तरह से पैन छोड़ने लगे और इस डो जैसा बन जाए। अगर आप इसे कम पकाएंगे और सेट करने थाली में रख देंगे तो प्रॉब्लम कुछ नहीं है, पर इसे सेट होने में काफ़ी समय लग जाएगा। तो जब इस तरह से ये पैन छोड़ने लगे, सिमटने लगे और आटे जैसा आपको टेक्सचर लगे, तब समझें कि ये सेट करने के लिए तैयार है। आपने गैस बंद कर दिया और सारे मिक्सचर को हम इस तरह से इस पैन में या थाली जिसमें भी आपको आ, सेट करना है उसमें आप इसे सेट कर लें। अब इसे हम स्पैटुला से इस तरह से एकदम स्मूथ करेंगे। अगर आप चाहें तो कटोरी में किसी में पीछे से घी लगा के तो भी इसे सेट कर सकते हैं। एकदम स्मूथ उसका ऊपर से टेक्सचर कर दें। इसे एकदम ये मिक्सचर एकदम स्मूथ है तो आपको इसे लेवल करने या स्मूथ करने में दिक्कत नहीं होगी। इसकी थिकनेस कितनी रखनी है ये भी आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप इसे बर्फ़ी की थिकनेस का रखें या काजू कतरी जैसी पतली होती है उस तरह का भी रख सकते हैं। अब इसे हम गार्निश करेंगे। इसके लिए मैंने पिस्ते बादाम स्लाइस कर लिए हैं, वो मैं डाल रही हूँ। आप किसी भी चीज़ से इसे गार्निश कर सकते हैं, चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं, वो भी इसमें बहुत अच्छा लगता है, या सिर्फ ऐसे ही प्लेन से रख सकते हैं। पिस्ते बादाम डालने के बाद मैं इस पर थोड़े से ड्राइड रोज़ रोज़ पेटल थे मेरे पास, वो डाल रही हूँ। डाल के हम इसे स्पैटुला से अच्छी तरह से प्रेस कर देंगे जिससे ये सेट हो जाए और काटते वक्त गिरे नहीं। अब इसे हम एक से दो घंटे के लिए सेट होने रख दें जिससे ये थोड़ा फर्म हो जाएगा और हमें काटने में इसे आसानी रहेगी। ये बर्फ़ी बहुत हार्ड नहीं होती, एकदम सॉफ्ट ही होती है, लगभग जैसे कलाकंद होता है। अब इसके हम जो आपको शेप चाहिए वो शेप आप कर लें इसमें। और चाकू थोड़ा चिपक रहा हो तो आप इसमें थोड़ा सा घी लगा लें या बीच बीच में पोंछते रहें जिससे एकदम से अच्छी शेप इसकी कट के तैयार हो। इसकी साइज़ और थिकनेस आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इसी तरह से इसको सेट कर लें और बीच गोल गोल लड्डू बना सकते हैं या आप इसे पेड़े की शेप भी दे सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी स्मूथ हमारी बर्फ़ी बन के तैयार हुई है। एकदम इस तरह से soft melt in mouth barfi है और ये एक हफ्ते तक एकदम सही फ्रेश रहेगी। आप रूम टेम्परेचर पे इसे रखें और ज़्यादा लंबे समय तक रखना है तो आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं। आप इस बर्फ़ी को इस Diwali पे ज़रूर बनाएं और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ एंजॉय करें। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक एंड SUBSCRIBE ज़रूर करें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखें।